जैसा कि आप जानते हैं कि बाईस मार्च दो हज़ार इक्कीस को इंडियन आर्मी और D R D O ने Akash N G surface to air missile यानी सैम को Pokhran field firing range Rajasthan में सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया। Akash N G Indian army और इंडियन एयरफोर्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट missile है और आज के इस Guarding India के वीडियो में हम आपको इंडिया की akash ng missile और इसकी सारी कैपेबिलिटीज़ के बारे में डिटेल में बताएंगे। तो स्टार्ट करते हैं फिर। akash ng के बारे में बात करने से पहले बात करते हैं इसके प्रीवियस वर्जन यानी akash missile की। akash missile इंडिया में बनी पहली सरफेस टू एयर missile है जो कि ऑलरेडी इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स की सर्विस में है। akash missile की रेंज लगभग तीस किलोमीटर होती है और एक akash बैटरी में तीन missile वाले चार लॉन्चर्स यानी टोटल बारह रेडी टू फायर मिसाइल्स होती हैं। इन मिसाइल्स को इंडिया में बने Rajendra three D passive electronically scanned array से कंट्रोल किया जाता है, जो कि एक साथ चौंसठ टारगेट्स को ट्रैक करता है और सभी बारह मिसाइल्स को एनिमी फाइटर्स को मार गिराने तक गाइड करता है। अपनी इन्हीं कैपेबिलिटीज के चलते akash missile को इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स ने काफी पसंद किया है और अब तक तेईस हजार करोड़ की akash missile के ऑर्डर दिए जा चुके हैं, जिसमें तीस किलोमीटर वाली akash मार्क वन और improved Akash one S missile शामिल है। एक बहुत अच्छा और कमर्शियली सक्सेसफुल सिस्टम होने के बाद भी उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार के बीच डेवलप किया गया akash missile system अब पुराना हो रहा है, जिसके लिए D R D O Akash N G missile का डेवलपमेंट कर रहा है। akash ng missile में एनजी का मतलब है नेक्स्ट जनरेशन। akash ng एक न्यू जनरेशन akash missile है जो कि पुरानी akash missile से ज़्यादा लॉन्ग रेंज और ज़्यादा कैपेबल missile है। akash ng जो कि इंडिया की न्यू जनरेशन सैम होगी को बहुत ही हाई परफॉर्मेंस फाइटर्स एयरक्राफ्ट्स जैसे कि पाकिस्तान एफ सिक्सटीन और चाइनीज जे इलेवन को आसानी से मार गिराएगी। इसके अलावा Akash N G missile high manoeuvring low radar cross section targets जैसे कि Chinese J twenty stealth fighter और U C A Vs को भी आसानी से डिटेक्ट और डिस्ट्रॉय कर सकेगी। akash ng missile को ये कैपेबिलिटी दो मेन कंपोनेंट से मिलती है। पहला इसका नया प्रोपल्शन सिस्टम और दूसरा इसका नया सीकर हेड। अब बात करते हैं akash ng missile के नए प्रोपल्शन सिस्टम की। जहां पुरानी Akash missile ramjet propulsion use करती है, वहीं नई akash ng missile में एक नई two pulse solid rocket motors लगाई गई है। ये मोटर्स ना सिर्फ akash ng missile को ज़्यादा रेंज देती है बल्कि इसे टारगेट डिस्ट्रॉय करने तक हाई स्पीड भी देती है। इसकी पहली pulse motor Akash N G missile को एनिमी टारगेट्स के पास ले जाती है और दूसरी पल्स मोटर एनिमी फाइटर्स को मार गिराने तक akash ng missile को फुल वेलोसिटी देती है, जो कि मैक टू पॉइंट फाइव यानी लगभग तीन हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा होती है। अपने इस नए dual pulse rocket motor propulsion के चलते akash ng missile सबसे फास्ट और सबसे एजाइल एनिमी फाइटर्स को भी आसानी से मार गिराएगी। मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि अभी D R D O ने ऑफिशियली ये नहीं बताया है कि akash ng missile की रेंज कितनी होगी, लेकिन ये माना जा रहा है कि akash ng missile की रेंज लगभग पचास से सत्तर किलोमीटर के बीच होगी।
अब बात करते हैं akash ng missile के दूसरे बड़े इंप्रूवमेंट की, जो कि है इसका नया और ज़्यादा deadly made in India seeker head, जिसे रिसर्च सेंटर इमारत यानी आर सी आई में डेवलप किया गया है। ये एक के you band active seeker है जो कि एनिमी फाइटर्स पर लॉक हो जाता है और akash ng missile को तब तक गाइड करता है जब तक akash ng वॉरहेड पूरे टारगेट को डिस्ट्रॉय नहीं कर देता। इसके बाद अब बात करते हैं akash ng missile के एक और इंपॉर्टेंट फैक्टर की, यानी इसकी किल चेन की। जैसे ही akash ng missile का बैटरी रडार, जो कि एक एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैंड एरे यानी A E S A radar target को डिटेक्ट करेगा, तुरंत ही akash ng system के एडवांस कंप्यूटर्स एनिमी फाइटर्स की ट्रैजेक्टरी को ट्रैक करना शुरू कर देंगे और ये डिटरमाइन करेंगे कि टारगेट कब akash ng missile की रेंज में आएगा और एनिमी एयरक्राफ्ट के रेंज में आने से पहले ही उसे मार गिराने के लिए akash ng missile launch कर दी जाती है, जिससे enemy fighters Akash N G missile के एरिया में नहीं घुस पाते हैं। इसका सबसे बड़ा फायदा यह है कि पाकिस्तानी या चाइनीज फाइटर्स इंडियन टारगेट्स पर सत्तर किलोमीटर से रेंज वाले स्टैंड ऑफ वेपन्स या लेजर बॉम्ब्स भी नहीं लॉन्च कर पाएंगे। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि पुरानी akash missile से बहुत ज़्यादा कैपेबल होने के बाद भी akash ng missile का वेट केवल तीन सौ पचास किलोग्राम है, जो कि पुरानी akash missile से सात सौ किलोग्राम वेट से आधा है। इसके चलते अब akash लॉन्चर्स पर एक साथ ज़्यादा missile लगाई जा सकेगी। आखिर में मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि बाईस मार्च दो हज़ार इक्कीस का ये टेस्ट akash ng missile का प्रोपल्शन और कंट्रोल सिस्टम का टेस्ट था। इसके बाद दो हज़ार इक्कीस में akash ng missile के और भी टेस्ट होंगे, जिसमें इसके गाइडेंस सिस्टम, सीकर और वॉरहेड का टेस्ट किया जाएगा। अगर ये सारे टेस्ट सक्सेसफुल रहे तो दो हज़ार बाईस में akash ng missile का यूजर ट्रायल स्टार्ट हो जाएगा। फाइनली टीम Guarding India की तरफ से मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूं कि फ्यूचर में Akash N G surface to air missile Indian cities को पाकिस्तानी और चाइनीज एयर अटैक से बचाएगी और एम आर सैम और क्यू आर सैम जैसे मिसाइल्स के साथ मिलकर इंडियन आर्म फोर्सेस को एक made in India multi layered air defence cover देगी। इसी के साथ इस वीडियो को हम यहाँ पर एंड करते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना अति आवश्यक है। हम इसी तरह आपके लिए डिफेंस रिलेटेड वीडियोस लाते रहेंगे। मिलते हैं आपसे फिर एक नई वीडियो में। जय हिंद।